Hello friends, KLK Legal में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो के माध्यम से pocso act के section 5 को जो है अच्छे से समझेंगे, जो कि गुरुतर प्रवेशन लैंगिक हमले यानी कि aggravated penetrative sexual assault के बारे में यह बात करता है। फ्रेंड्स, इसमें जहाँ पर गुरुतर वर्ड है इसको समझिए आप गंभीर। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो हम ये देखें जब सेक्शन 3 के अंदर जो है प्रवेशन लैंगिक हमले के प्रावधान कर दिए गए तो हमें section 5 की जरूरत क्यों पड़ी। तो सेक्शन, section 5 के अंदर जो है गंभीर प्रकार के जो है प्रवेशन लैंगिक हमले जो है इसमें डाले गए कि यदि इस, इसके जो सब क्लोज में जो कैटेगरीज दी गई हैं इनके अंतर्गत यदि कोई व्यक्ति या इस तरह का कोई ऑफेंस बालक के अगेंस्ट में अगर किया जाता है तो उनकी जो सज़ा जो section 6 में दी गई है वो भी काफ़ी कठोर दी गई है। जैसे कि इसका पहला ही, अ, सब क्लोज देखें जिसमें कोई पुलिस अधिकारी अपने थाने या परिसर की सीमाओं के भीतर जहां पर उसकी नियुक्ति है या थाने के परिसर में या पुलिस थाने में अवस्थित है या नहीं है उसकी जहां पर नियुक्ति की गई है वहां पर, या अपने कर्तव्य अपनी ड्यूटी बाउंड है वहां पर, या अन्यथा कहीं पर, अ, उसका अधिकारी के रूप में होना जो है ज्ञात हो या फिर उसकी पहचान की गई हो किसी जगह पे, यदि ऐसा कोई अधिकारी जो है प्रवेशन लैंगिक हमला करता है तो वो एपीएस की कैटेगरी में आता है। क्योंकि फ्रेंड्स, पुलिस अधिकारी जो है वह रक्षक होते हैं सोसाइटी के और उनसे आशा की जाती है कि वह लॉ एंड ऑर्डर, अ, का कार्य करें और जनता की सेवा करें। यदि वही पुलिस अधिकारी भक्षक रूप में जो है इस तरह के कृत्य करेंगे तो उनकी सज़ा भी काफ़ी गंभीर है। इसीलिए जो है section 5 के अंदर इस तरह के प्रोविजंस किए गए हैं। इसी तरह से जो सशस्त्र बल है या सुरक्षा बल का कोई सदस्य होते हुए बालक के ऊपर ऐसे क्षेत्र या सीमाओं के भीतर जहां पर वो सशस्त्र बल का व्यक्ति तैनात हो या बल या सशस्त्र बलों की कमांडिंग, अ, क्षेत्र के अधीन कहीं पर या अपनी वही ड्यूटी, अ, को, अ, जहां पर बाउंड है उसको करते हुए या अन्यथा कहीं या उस सशस्त्र बल या सुरक्षा बल के सदस्य के रूप में उसका होना ज्ञात है या जहां पर उसकी पहचान की गई है, अगर कोई प्रवेशन लैंगिक हमला किया जाता है तो वो एपीएस होगा। सम-, क्योंकि यह, ये व्यक्ति जो है ये सामान्य व्यक्ति नहीं है, ये जो है ड्यूटी बाउंड है और सरकार के अंतर्गत आते हैं, तो इनसे अपेक्षा की जाती है कि यह कानून का पूर्ण रूप से पालन करें और यही जब इस, इस तरह के, अ, जो जघन्य अपराध करेंगे तो उनकी सज़ा भी काफ़ी गंभीर होगी। इसी तरह से फ्रेंड, अ, जो इसका सब क्लोज सी है वह कहता है कि जो कोई लोक सेवक होते हुए प्रवेशन लैंगिक हमला करता है तो वह भी एपीएस होगा। डी कहता है कि, अ, जो कोई जेल, प्रतिप्रेषण गृह, संरक्षण गृह या किसी अन्य जगह पर जहाँ पर देखरेख और संरक्षण की जिम्मेदारी है वहाँ पर किसी बालक पर प्रवेशन लैंगिक हमला करता है तो वह भी एपीएस की कैटेगरी में फॉल होगा।
एफ सॉरी ई जो है वह कहता है कि जो कोई किसी अस्पताल, चाहे वह सरकारी हो या प्राइवेट, दोनों हो, उसके प्रबंध या उसके कर्मचारी रहते हुए अस्पताल में या किसी बालक पर जो है प्रवेशन लैंगिक हमला होता है तो वह भी एपीएस की कैटेगरी में फॉल होगा। इसी प्रकार से सेम जो है एफ जो है वह भी यही कहता है, शैक्षणिक संस्था या धार्मिक संस्था पर प्रबंध या कर्मचारी कर्मचारी होते हुए संस्था में किसी बालक पर प्रवेशन लैंगिक हमला होगा तो वह भी एपीएस की कैटेगरी में आएगा। जी जो है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि कोई कोई व्यक्ति जो है गैंग में या सामूहिक रूप से लैंगिक हमला करे तो वह भी एपीएस होगा। एच जो है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि जैसे कि कोई घातक आयुध, आग या गर्म पदार्थ या संक्षारक जैसे अम्ल वगैरह के प्रयोग से यदि कोई लैंगिक प्रवेशन हमला करेगा तो वह भी एपीएस की कैटेगरी में फॉल होगा। एच के बाद जो है आई है, यह कहता है कि घोर उपहति कारित करते हुए, ठीक है, उसके अलावा घोरपति कारित करते हुए शारीरिक रूप से कोई क्षति या नुकसान कारित करते हुए या ऑर्गन को, जो अपनी ऑर्गन्स होते हैं बॉडीज़ को, उनको क्षति कर, करते हुए प्रवेशन लैंगिक हमला करता है तो वह भी एपीएस की कैटेगरी में आएगा। जे है, यह कहता है कि जो कोई किसी बालक पर APA APS aggravated penetrative sexual assault करे, प्रवेशन लैंगिक हमला करे, वह कब एपीएस बनेगा? जब बालक शारीरिक रूप से कोई अशक्त हो, बालक की दशा में वे, बालक की दशा में वह प्रवेशन लैंगिक हमले से कोई, बालिका की दशा में यदि वह प्रवेशन लैंगिक हमले से करने से कोई गर्भवती हो जाए, बालक मानव प्रतिरक्षा ह्रास विषाणु प्राणघातक रोग संक्रमण, जो बालक शारीरिक मानसिक रूप से अयोग्य हो या फिर इस तरह का लैंगिक प्रवेशन हमला करने से बालक मर जाए, तो ये सारी कैटेगरी जो है वह एपीएस की कैटेगरी में फॉलो होंगी। के जो है वह कहता, के जो है सब क्लोज के, वह कहता है कि बालक की मानसिक शारीरिक अशक्तता का लाभ उठाकर यदि कोई प्रवेशन लैंगिक हमला करता है तो वह भी एपीएस की कैटेगरी में फॉल होगा। उसके बाद आगे देखें सब क्लोज एल जो है वह कहता है कि बालक पर कोई बार बार प्रवेशन लैंगिक हमला करे वह भी एपीएस की कैटेगरी में आएगा। एम जो है वह कहता है कि बारह वर्ष से कम आयु के बालक पर प्रवेशन लैंगिक हमला करे वह भी एपीएस होगा, एग्रीवेटिव पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असोल्ट होगा। उसी के बाद में जो एन है वह कहता है कि संरक्षता संरक्षकता में बालक से प्रवेशन लैंगिक हमला, जिसमें जो नातेदार आगे माता पिता या घरेलू संबंध जो रखते हैं या फिर जिसको संरक्षक नियुक्ति किया गया है, सभी फॉल करेंगे इसमें। ओ जो है वह कहता है कि जो है बालक किसी कोई, जो कोई व्यक्ति किसी संस्था का स्वामी, प्रबंधक या कर्मचारी है जो कि बालक सेवा के लिए ये सारी चीज़ें हों, वहाँ पर कोई व्यक्ति जो है प्रवेशन लैंगिक हमला करता है तो वो एपी, वह जो है एपीएस की कैटेगरी में फॉल होगा। पी जो है वह कहता है कि बालक के न्यासी यानी कि ट्रस्टी या कोई प्राधिकार के पद का व्यक्ति प्रवेशन लैंगिक हमला करे तो वह भी जो है एपीएस की कैटेगरी में जो है फॉल होगा फ्रेंड्स। उसके बाद में जो है क्यू हमारा आता है जो कहता है कि जो कोई यह जानते हुए कि कि बालक गर्भ से है, यानी कि जो कोई जानते हुए जैसे बालिका के केस में यदि वो कोई गर्भवती पहले से ही हो और उसके साथ में जो है कोई यदि उसके साथ में जो है यदि कोई प्रवेशन लैंगिक हमला करता है तो एपीएस की कैटेगरी में जो है फॉल होगा। आर जो है वह कहता है कि कोई आ, कोई व्यक्ति जो है बालक पर प्रवेशन लैंगिक हमला करता है, उसके बाद में जैसे कि उसने प्रवेशन लैंगिक हमला करा उसके बाद में हत्या का प्रयत्न करता है तो वह भी एपीएस होगा। उसी के बाद में सब क्लोज एस कहता सब क्लोज एस कहता है कि हिंसा, सामुदायिक पथिक या प्राकृतिक विपत्ति की स्थिति का कोई फ़ायदा उठाकर जो है बालक पर प्रवेशन लैंगिक हमला करता है तो वह एपीएस की कैटेगरी में आ जाएगा। टी जो है वो कहता है कि जो व्यक्ति पहले से इस एक्ट के अंतर्गत या अन्य कानून में दोष सिद्ध हो चुके हैं वह व्यक्ति प्रवेशन लैंगिक हमला करते हैं तो वह भी एपीएस की कैटेगरी में आएंगे। इस सेक्शन पाँच का जो लास्ट सब क्लोज है वह यह कहता है कि जो कोई या जो कोई व्यक्ति जो है बालक पर प्रवेशिंग लैंगिक हमला करता है और बालक को जो है सार्वजनिक रूप से जो है विवस्त्र या नंगा करने के लिए करने के लिए प्रदर्शन करता है तो वह भी एपीएस की कैटेगरी में फॉल होगा। और इन सब क्लोजेज में जो भी आएगा तो कहा जाएगा कि वह गुरुतर प्रवेशन लैंगिक हमला करते हैं, यानी कि एग्रेवेटिव penetrative sexual assault है, यह कहा जाएगा। इसी के साथ में जो सेक्शन सिक्स है वह गुरुतर प्रवेशन लैंगिक हमले के लिए दंड का प्रावधान करता है, पनिशमेंट देता है। इसमें सिंपल तरीके से मैं आपको समझा दूं और आप डायरेक्ट को भी देख सकते हैं। जो सब क्लोज वन है वह है जो जो कोई गुरुतर प्रवेशन लैंगिक हमला करे वह कठिन कारावास है जिसकी अवधि मिनिमम जो है बीस साल की होगी और मैक्सिमम जो है लाइफ इम्प्रिजनमेंट, और अब जो है 2019 में ऐड कर दिया गया तो जो है कैपिटल पनिशमेंट भी इसमें ऐड कर दिया गया है, प्लस जुर्माने से भी वह दायी हो सकता है।
इसी के साथ में जो सेक्शन छः का जो सब क्लोज दो है, वह कहता है कि उपधारा एक के अधीन जुर्माना न्यायोचित या युक्तियुक्त होना चाहिए और उसका जो संदाय है वह पीड़ित को मेडिकल के खर्चों, पुनर्वास पुनर्वास के लिए पीड़ित को किया जाएगा। इसी तरह से और इंटरेस्टिंग वीडियो को अच्छे तरह से समझने और जानने के लिए हमसे जुड़े रहें। Thank you, जय हिंद।